Hello friends, welcome to the channel. Chalo Learn karte Hai और मेरा नाम है मनीषा। तो फ्रेंड्स, आज मेरा video रिलेटेड है रोमन नंबर से। तो फ्रेंड्स, हमें बच्चों को सिखाना है रोमन नंबर्स, उन्हें हम कैसे सिखाएंगे, कैसे बताएंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें उन्हें ये बताना होगा कि there are only 7 symbols in the Roman system. ठीक है, रोमन सिस्टम में केवल 7 सिंबल ही होते हैं। जैसे हो गया आई वी, इसे कहते हैं 1, ठीक है, ये हो गया वी जिसे कहते हैं 5, ये हो गया हिंदू अरेबिक सिस्टम में इसे लिखा जाता है 1 5 वगैरह, और ये हो गया रोमन सिस्टम। ठीक है, तो हम चीज़ें जो है बच्चों को याद करानी है I V X L C D और M। तो फिर देखिए, ये उन्हें याद करना होगा कि आई को लिखते हैं 1 के तौर पर, वी होता है 5, 5 के लिए वी लिखते हैं, 10 के लिए लिखते हैं X, 50 के लिए लिखते हैं L। आप अगर उन्हें एक साथ ना याद हो पाए तो आप कम से कम उन्हें 450 तक याद कराएं, उसके बाद फिर बाद में पहले हमें उन्हें क्या करना होगा, ये याद कराना होगा, उसके बाद फिर ये याद कराना होगा। जनरली रोमन नंबर्स जो है वो 3 क्लास से स्टार्ट होता है। ठीक है, 3 क्लास से ही पढ़ाया जाता है बच्चों को। तो फिर चलिए देखते हैं कि इसे हम कैसे बच्चों को पढ़ाना सिखाएंगे। जैसे देखिए, ये 1 है तो 1 के लिए पहले ही आपको मैंने बताया, ये आई के तौर पे इसे लिखते हैं। ठीक है, तो इसे ये इस तरह से, ओके। अब 2 है तो इसे 2 बार लिख देंगे। ठीक है, 3 है तो 1 2 3 4। अब देखिए, 4 को जानने से पहले हमें 5 को समझना होगा। 5 के लिए बताना होगा बच्चों को। तो 5 के लिए क्या था, V था, तो ये हो गया V। अब क्या है, 4 को हम 1 2 3 4 इस तरह से नहीं लिखेंगे। ठीक है, रोमन नंबर में केवल 3 तक ही इस तरह से लिखा जाता है। 4 को क्या करेंगे, 5 लिख दिया हमने और फिर यहाँ पर ये आई लिख दिया, मतलब 5 माइनस आई, मतलब 5 माइनस 1 4 हो गया। ठीक है, ये चीज है 5 माइनस 1 4 हो गया। 5, ये 5 माइनस 1 लेफ्ट की तरफ अगर जाएगा तो -1 में आ जाएगा, तो 5 माइनस 1 4। अब देखिए ये 6 है तो फिर से लिख दिया 5, लेकिन अब हम इसे कहाँ लिखेंगे, आई को इधर लिखेंगे, यानी कि राइट की तरफ लिखेंगे। तो राइट की तरफ जब लिखते हैं तो वो ऐड होते जाता है, यानी ये 5 प्लस 1, ठीक है, 5 प्लस 1 6 हो गया। तो हमें बच्चों को यही बताना होगा कि जैसे 5 लिखा तो 4 है अगर लिखना तो जो आई है वो लेफ्ट की तरफ होगा, और 6 अगर है लिखना तो आई है तो वो राइट की तरफ होगा।
अब उसी तरह ये 7 है तो 5 लिख दिया दो बार, ये हो गया। 8 है तो 5 लिख दिया, 5 6 7 8, ठीक है। अब देखिए, अब 9 को समझने से पहले, जैसे हमने 4 को समझने से पहले 5 को समझा कि 5 को v लिखते हैं, उसी तरह से 10 हो गया क्या, x हो गया, 10 हो गया x। तो उसी तरह 9 के लिए क्या करेंगे, 10 माइनस 1 यानी लेफ्ट की तरफ आ जाएगा, तो ये हो गया 9। हमें कैसे सिखाना बच्चों को, a smaller number written to the left of a larger numeral, ठीक है, is always subtracted from the larger numeral, ठीक है ना। लार्जर न्यूमेरल से ही क्या होगा, सब्सट्रैक्ट होगा 1, ठीक है। जैसे लार्जर हो गया 10, 10 माइनस 1, इस तरह से हमें बच्चों को बताना है इस तरह से करके, जिससे वो अच्छे से समझ पाए। तो 10 माइनस 1 9, ठीक है। अब उसी तरह अगर हम लिखते हैं 11, तो क्या हो गया, 11 हो गया, यानी कि 10 से बड़ा है, तो 10 यहाँ हो गया 11, यानी कि राइट की तरफ, ठीक है, राइट की तरफ 11 यानी 10 प्लस 1 हो जाएगा। तो लेफ्ट की तरफ लिखेंगे तो -1 और राइट की तरफ लिखेंगे तो यानी +1। आप इसी तरह से देख लीजिए, सब इसी तरह से चलता है। अब 12 है तो 10 1 2 12 हो गया, ठीक है। 13 है तो 10 1 11 12 13 हो गया। अब 14 है तो 10 और 4 4 क्या था हमारा, ये था ना, तो फिर यही चीज़ हम लिख देंगे यहाँ पर 14, ठीक है। अब इसी तरह 15 है तो 10 15। और जब रिपीट किया जाता है किसी भी Roman numerals का तो इसका मतलब होता है एडिशन, ठीक है, यानी हम ऐड कर रहे हैं। जैसे इसका मतलब होगा 10 प्लस 10, ठीक है, ये रिपीट हुआ है, x जो है वो रिपीट हुआ है, तो इसका मतलब हो गया 10 प्लस 10 20। ओके, तो repetition of a Roman numeral means addition. Only I and x can be repeated, ठीक है, आई और x ही रिपीट किया जा सकता है, बाकी न्यूमेरल्स रिपीट नहीं होते हैं। और x can not be repeated more than 3 times, 3 time से ज़्यादा रिपीट नहीं हो सकते हैं x। Okay, जैसे 40 को हम नहीं लिख सकते हैं, हम इस तरह से नहीं लिख सकते, ये 4 टाइम्स हो गया तो ये इस तरह से नहीं लिख सकते हैं 40 को, ये गलत हो गया।
40 को इस तरह से लिख सकते हैं क्योंकि हम जानते हैं L का होता है 50, ठीक है, 50 का L होता है और 10 का होता है क्या, X। तो अगेन हम वही काम करेंगे, 50 के लिए, 40 के लिए क्या करेंगे, पहले L लिख दिया और फिर X, यानी कि L का हो गया 50 माइनस 10, क्योंकि जब भी हम सब्सट्रैक्ट करते हैं तो मैंने पहले ही बताया है कि जब भी हम सब्सट्रैक्ट करते हैं तो उसे लेफ्ट की तरफ लिखते हैं। ओके, तो ये हो गया आपको 40 का, ये 40 का हो गया। उसी तरह 41 का अगर करें तो क्या हो जाएगा, XL इस तरह से 41। अब उसी तरह से 39 है अगर, तो क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि x को 3 टाइम से ज़्यादा रिपीट नहीं कर सकते हैं, तो फिर हम क्या करेंगे, ये लिख दिया 10 20 30, ठीक है, फिर 9, तो ये हो गया 39, 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 9, 39। ये क्लास में तो बच्चों को ज़्यादा नहीं सीखना है, बच्चों को 39 40 यही तक बच्चे पढ़ ले तो वही ठीक है, ज़्यादा नहीं है। बस देख ले कि बच्चे कहाँ तक, बच्चे किस क्लास में और उन्हें कहाँ तक पढ़ना है। तो मैंने 50 तक जनरली आपको बता दिया है, ठीक है। तो इसी तरह हम बच्चों को समझाएंगे। तो मैंने 15 तक आपको बताया था, 16 का भी हो जाएगा उसी तरह, ये हो गया 6, 17 का हो जाएगा इस तरह से, 18 का हो जाएगा इस तरह से, 19 का हो जाएगा इस तरह से, ओके, और 20 का हो जाएगा इस तरह से।
तो I hope friends मेरा video आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक भी ज़रूर करिएगा। ओके, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं जो भी वीडियो डालूँ वो आप लोगों तक तुरंत पहुँचे, क्योंकि मैं बच्चों से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोज़ बनाते रहती हूँ। ओके, फिर thank you, thanks for watching.